हेलो दोस्तों, आज मैं Netflix की सीरीज़ Kaala paani लेकर आई हूँ, जो कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड की कहानी है। इस सीरीज़ में टोटल सात एपिसोड है। कहानी शुरू होती है 2027 दिसंबर से ही, जहाँ हमें अंडमान से 20 किलोमीटर दूर जेनकिन आइलैंड पर उराका ट्राइब के लोग दिखाई जाते हैं, जो एटम्स कंपनी के वाटर पाइपलाइन को तोड़ रहे होते हैं। एसडीपीओ केतन एटम्स कंपनी के मालिक से मिलते हैं। एटम्स वाले चाहते हैं पोर्ट ब्लेयर में होने वाले कल्चरल फेस्टिवल की परमिशन केतन दिला दे डॉक्टर सिंह से, जिसके बदले वो लोग केतन का ट्रांसफ़र मेन लैंड में करवा देंगे। अब हमें डॉक्टर सिंह दिखाई जाती है, जो कि पोर्ट ब्लेयर के सेंट्रल हॉस्पिटल में चीफ मेडिकल ऑफिसर के तौर पर काम करती हैं। डॉक्टर सिंह का मानना है हर बीमारी का एक्सप्लेनेशन बहुत सिंपल होता है। डॉक्टर सिंह ने एक बीमारी के रिसर्च के लिए एनआईसीडी से साइंटिस्ट को बुलवाया था, जिसके बदले वो लोग ने एक junior research fellow Ritu Garg को भेजा था। डॉक्टर सिंह ने 11 पेशेंट्स को क्वारंटीन कर रखा है, जो कि सिमिलर सिम्टम्स दिखा रहे थे, जैसे कि हाई फीवर, ड्राई थ्रोट और सबसे स्पेशल नेक के पीछे ब्लैक रैशेस। उनकी रिसर्च से ये पता चलता है कि ऐसे ही सिम्टम्स 1989 में पहले भी देखे गए थे अंडमान में, पर सडनली लोग ठीक हो गए थे। पर ये मिस्ट्री डिसीज़ के बारे में किसी को कुछ नहीं पता है। अब हमें एक टूरिस्ट गाइड चीरू दिखाया जाता है, जो कि अपनी माँ, भाई वीनू और अंकल के साथ रहता है। चीरू एयरपोर्ट जाता है अपने लिए कस्टमर देखने, जहाँ उन्हें एक फैमिली मिलती है। उस फैमिली में से बच्चों को कल्चरल फेस्टिवल घूमना चाहते थे, पर माँ बाप को नील आइलैंड घूमना था। चीरू सजेशन देता है बच्चों को यहाँ घूमने दिया जाए, कल हम लोग नील आइलैंड चलेंगे। दरअसल चीरू जानवरों के अंडे की स्मगलिंग किया करता था, जिस कारण वो इन लोग को नील आइलैंड ले जाने के लिए परेशान है। डॉक्टर सिंह रितु को इन पेशेंट्स के बीच क्या कॉमन है वो पता करने को कहती हैं। डॉक्टर सिंह इस डिसीज़ के लिए इतनी परेशान इसलिए थी क्योंकि कुछ समय में कल्चरल फेस्टिवल शुरू होने वाला था, जिसके लिए बहुत टूरिस्ट अंडमान आए हुए हैं। सिंह अपनी परेशानी लेफ्टिनेंट जनरल कादरी के साथ शेयर करती हैं बोर्ड मीटिंग में। एसडीपीओ केतन डॉक्टर सिंह की बात को सीरियस ना लेते हुए इसे अल्कोहल पॉइजनिंग का केस कहते हैं, क्योंकि दो दिन से ऐसा कोई भी केस रिपोर्ट नहीं हुआ था और केतन को एटम्स कंपनी का ये काम पूरा भी करना था ताकि वो मेन लैंड में ट्रांसफ़र ले सके। इसका जवाब सिंह के पास नहीं होता है, जिस कारण उसके पास और कोई रास्ता नहीं रहता है इस फेस्टिवल को अलाउ करने के सिवा। मगर बाद में डॉक्टर सिंह के क्वारंटीन पेशेंट ने इसका भी जवाब दे दिया, क्योंकि वो अल्कोहल पिया ही नहीं था बहुत दिन से। यहाँ तक कि उसके लोकेलिटी के किसी भी शख्स ने कुछ रिलीजियस मंथ होने के कारण अल्कोहल को हाथ भी नहीं लगाया था। सिंह समझ गई केतन का एक्सप्लेनेशन गलत था और वो जेनकिन आइलैंड निकल पड़ती है पता लगाने, क्योंकि ये आदमी वहीं से था। वहाँ का नज़ारा देखकर वो हिल जाती है, क्योंकि सब लोग मर चुके थे उस डिसीज़ के कारण, सिवाय एक लड़की के जिसने जेनकिन लेक का पानी पीने से इनकार कर दिया था प्यास में तड़पने के बावजूद। सिंह समझ गई लेक का पानी इन्फेक्टेड है।
एटम्स कंपनी ने जो पाइपलाइन अभी डाला था वो लेक से पानी लेकर सप्लाई कर रहा था। सिंह कोशिश करती है पानी रोकने का, पर मिट्टी का रास्ता होने के कारण फिसल जाती है और सर पर चोट लगने के कारण उसकी मौत हो जाती है। रितु के रिसर्च से वो भी समझ जाती है ये सारे लोग केवल एक कॉमन चीज़ से कनेक्टेड है, वो है जेनकिन लेक। जब वहाँ डॉक्टर सिंह की लाश मिलती है तब रितु कंफर्म हो जाती है प्रॉब्लम पानी में ही है। एक मीटिंग होती है लेफ्टिनेंट कादरी से रितु और डॉक्टर शशि की, ये समझाने के लिए कि ये डिसीज़ कितनी खतरनाक है। लेफ्टिनेंट कादरी अनाउंस करते हैं आइसोलेशन, पर वो पब्लिक को आइसोलेशन की वजह नहीं बताना चाहते हैं क्योंकि पैनिक में इतनी पब्लिक को संभालना मुश्किल हो जाता। इस डिसीज़ को L H F twenty seven नाम दिया जाता है। चीरू का भाई बीनू जोशना नाम की लड़की से प्यार करता है बचपन से। बीच में वो पढ़ने बाहर चली गई थी। वो वीनू से मिलने उसके घर आती है, जहाँ वीनू की माँ के पास उसे उराका ट्राइब के लोगों का दिया हुआ एक पेंडेंट दिखता है। तभी इमरजेंसी अलर्ट आता है सभी मेडिकल फील्ड से रिलेटेड लोगों को रिपोर्ट करने का। जोशना भी पहले नर्स के तौर पर काम कर चुकी थी, जिस कारण ये अलर्ट उसके पास भी आता है। बीनू उसे लोकेशन पर छोड़ने जाता है और वहाँ से उसे अपने काम के लिए कुछ दिन के लिए कहीं जाना था। वो जोशना को छोड़कर वादा करता है कुछ दिन में मिलने का। इधर चीरू की माँ ओराका ट्राइब से मिलने जाती है, जहाँ उसे पता चलता है सब लोग छोड़कर जा चुके हैं। वो समझ जाती है बहुत बड़ी कोई मुसीबत आने वाली है, तभी ओराका लोग यहाँ से चले गए हैं। इधर कल्चरल फेस्टिवल में बहुत भीड़ होने के कारण आइसोलेशन की खबर सुनकर अफरा तफरी मच जाती है, जहाँ वो टूरिस्ट फैमिली के दोनों बच्चे बिछड़ जाते हैं। तब जोशना उन्हें बचाती है और अपने साथ अपने घर ले आती है। इधर नील आइलैंड में बच्चों की माँ को भी ये बीमारी हो जाती है। इसमें कुछ दिन पहले पेशेंट बीमार रहता है, फिर ठीक हो जाता है, जिसके कुछ दिन बाद हिचकी आती है और दो तीन घंटे में मौत हो जाती है। चिरू इस खतरनाक सिचुएशन में भी केवल अपने Profit बनाने में लगा हुआ रहता है। वो माँ बाप को बच्चों से मिलाने का बहाना करके पैसा ऐंठ रहा होता है माँ बाप से। जब उसका दोस्त उसे समझाता है तब उसे एहसास होता है अपनी गलती का, लेकिन इस बार जब वो उनकी मदद करने जाता है तब उसे पता चलता है बच्चों की माँ तो मर गई है बीमारी से। इधर लेफ्टिनेंट कादरी को पता चलता है एटम्स कंपनी के लोग कहीं सेफ जगह जा चुके हैं, जिन्हें ढूंढना अब टॉप प्रायोरिटी हो गई थी, क्योंकि पाइपलाइन के अलावा ये लोग कोई और भी प्रोजेक्ट चला रहे थे चुपके से, जिसके बारे में इन्होंने सरकार को इन्फॉर्म नहीं किया था। इधर जोशना वीनू के कहने पर अंकल बासु को ढूंढने निकलती है बच्चों के साथ, क्योंकि उसे एक सेफ प्लेस चाहिए थी बच्चों के लिए। अंकल बासु ऑलरेडी हमेशा से बंकर में अकेले रहते हुए आए थे और उनके पास सारी दवाएं भी रहती हैं।
छोटी बच्ची को एपिलेप्सी होने के कारण उनके पास वो सब सेफ रहते हैं। अंकल बासु के पास से जोशना को पता चलता है कि ये बीमारी पहले भी आई थी वर्ल्ड वॉर सेकेंड के टाइम, जिसमें जापानीज सोल्जर को पता चला था कि कुछ लोग यहाँ के इससे पहले से ही इम्यून हैं। दरअसल उराका ट्राइब ने इस बीमारी का इलाज हजारों साल पहले ही ढूंढ लिया था, जो कि एक प्लांट था, और अब उराका के जीन्स में ये प्लांट का प्रोडक्ट आ चुका है, जिससे उन्हें कुछ नहीं होता है। चीरू जब जंगल में घूम रहा था तब उसे पता चलता है इस बीमारी से उराका लोग को कुछ नहीं हो रहा है। उसे लगता है उनके पास इलाज है और वो हम लोग को बता नहीं रहे हैं। चीरू बहुत नफरत करता है उराका से, क्योंकि उसके पिता ने अपनी जान गंवा दी थी उराका के राइट्स के लिए लड़ते लड़ते, और इस बीमारी के टाइम भी उसकी माँ यही कर रही थी। चीरू का मानना है इन्हें इतनी स्पेशल ट्रीटमेंट देने की ज़रूरत क्या है, वो भी तब जब उन्हें डिसीज़ हो ही नहीं रही है। वो डिसाइड करता है कि पता करेगा आखिर उराका कैसे इस डिसीज़ से बच रहे हैं। चीरू उराका एनमे को पकड़ लाता है, उसे मारता पीटता है, जिसके बाद उसे रियलाइज़ होता है उसके दुख की वजह उसके पेरेंट्स को खोना है, ना कि उराका। जिसके बाद वो खुद को जिम्मेदार ठहराता है एनमे की लाइफ खतरे में डालने के लिए, क्योंकि उसी के कारण पुलिस एनमे को पकड़ ले गई थी उनकी बाकी ट्राइब के बारे में पता लगाने के लिए। इधर जब चीरू अपने घर पहुंचता है तब उसे पता चलता है उसकी माँ की मौत हो गई है इस बीमारी से। अंकल उसे बोलते हैं, बेटा ओराका से नफरत मत करो। वो चीरू को बताते हैं बहुत साल पहले एक ओराका औरत को सीटी के शिकारी ने रेप किया था, जिससे वो प्रेग्नेंट हो गई थी और वो उसे बच्चे समेत मारने की धमकी दे रहे थे। तब तुम्हारे माँ बाप ने ही उसे बचाने का वादा किया था, पर वो माँ को तो नहीं बचा पाए थे। जिसके बाद उस ओराका ने अपना बच्चा तुम्हारी माँ को सौंप दिया था और मर गई थी, और वो बच्चा और कोई नहीं बल्कि तुम ही हो, इसी कारण तुम्हें भी ये बीमारी नहीं हो रही है। उसे एहसास होता है बेचारा एनमे फालतू में फंस गया मेरे कारण। वो डिसाइड करता है एनमे को बचाने का, पर उसे पता चलता है साइंटिस्ट लोग उस पर कोई एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं इस बीमारी के लिए, जिसमें उसके बचने के चांसेस बहुत कम हैं। इधर ऋतु को भी पता चलता है कि एक प्लांट है जिससे इस बीमारी का इलाज किया जा सकता है। वो निकल पड़ती है केतन के साथ उसे ढूंढने, पर वहाँ कुछ नहीं मिलता है, केवल एटम कंपनी के बोर्ड के सिवा। उधर जोशना जिन बच्चों को लेकर अंकल वासु पास गई थी उसमें से एक बच्चे को बीमारी हो जाती है और वो अंकल वासु के साथ जोशना और अपनी बहन को छोड़कर चला जाता है कहीं, ताकि वो बीमारी उसकी बहन को ना हो। एटम्स कंपनी के डायरेक्टर को भी ये बीमारी हो जाती है, जो कि बहुत साल बाद प्रेग्नेंट भी थी। तब ये लोग सरकार के साथ डील करते हैं कि अगर डायरेक्टर को सरकार ठीक कर दे इस बीमारी से, तब एटम्स कंपनी पाँच हज़ार इन्फेक्टेड लोगों को एक प्राइवेट आइलैंड में लेकर जाएगी, ताकि कम से कम कुछ लोग सेफ हो सकें। केतन को जिम्मेदारी दी जाती है रितु को भी इस आइलैंड में लाने की।
इधर चीरू डॉक्टर के पास जाता है और कहता है, जो एक्सपेरिमेंट आप एनमे पर कर रहे हैं वो मुझ पर कर लीजिए और उसे जाने दीजिए, मैं भी हाफ ओराका हूँ। डॉक्टर मान जाते हैं। रितु ही केवल ये एक्सपेरिमेंट कर सकती थी। रितु चीरू की मदद से आइटम्स के डायरेक्टर को भी ठीक कर देती है, पर उसका बच्चा नहीं बचा पाती है। इसके बाद ये लोग उस प्राइवेट आइलैंड पर जाने को निकलते हैं। इधर जोशना भी उस बच्चे को वहाँ ले जाने के लिए ले जाती है, जहाँ उसे अपने पापा मिल जाते हैं। जोशना रितु को बताती है वो प्लांट कहाँ है। उसने बासु अंकल के पास रखी बुक में उसके कोऑर्डिनेट्स देखे थे जो जापानीज सोल्जर ने वर्ल्ड वॉर सेकेंड के टाइम पे लिखे थे। दोनों लड़कियां निकलने का सोचती हैं, पर इतने में जोशना को पता चलता है कि वो बच्ची भी इन्फेक्ट हो गई है इस डिसीज से। वो सबको बताने जाती है, पर बच्ची के पिता अपनी बेटी को बचाने के लिए जोशना को मार डालते हैं और अपनी बच्ची को पाँच हज़ार अनइन्फेक्टेड लोगों के बीच लेकर चले जाते हैं। उधर केतन रितु से प्यार करने लगता है, जिस कारण वो रितु को जाने देता है उस प्लांट को दूसरी जगह ढूंढने के लिए, बजाय आइटम्स के साथ ले जाने के। रितु अंकल बासु की मदद से वो प्लांट ढूंढने निकल पड़ती है। यहाँ बैकग्राउंड में दिखाया जाता है बचपन में वीनू को उसकी माँ ने कुछ सीड्स दिए थे ऐसे ही उगाने के लिए, स्कूल एक्सपेरिमेंट के लिए। वो सीड्स को जोशना नाम से वीनू ने स्कूल में लगा दिया था और वो सीड और कोई नहीं बल्कि उसी प्लांट का था जिसे सब ढूंढ रहे थे। केतन को पता चलता है उराका लोग जब इस बीमारी से मरते थे तब अपने लोगों को एक जगह दफना देते थे और उसके ऊपर इस बीमारी से बचने वाला प्लांट लगा देते थे ताकि वो बैक्टीरिया बाहर ना आ सके। पर एटम्स के लोगों ने अनजाने में वो ग्रेवयार्ड को उखाड़ कर वहाँ हेलीकॉप्टर, जिससे कि उन्हें आसानी हो ट्रैवल में, और इसी प्रोसेस में वो बैक्टीरिया बाहर आ गया एनवायरनमेंट में। एक्सप्लेनेशन इतना सिंपल सा था इस बीमारी का, ये देखकर केतन को डॉक्टर सिंह की बात याद आ जाती है। इधर लेफ्टिनेंट कादरी के कहने पर डिसाइड होता है कि ओराका ट्राइब की बॉडी से वो सब्सटेंस निकालकर सब लोग को बचाया जा सकता है, जिसमें उनकी पूरी ट्राइब ख़त्म हो जाएगी। अपने आप को बचाने के लिए ओराका पुलिस पर हमला कर देती है, जो उनको ढूंढते ढूंढते उनके नए ठिकाने पर पहुंच गए थे। यहाँ ख़त्म होती है ये सीरीज़। दोस्तों आपको ये सीरीज़ कैसे लगी मेरे कमेंट बॉक्स में बताइए। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। फिर मिलेंगे। Thanks for watching. Bye bye.